टुमार भीया ने बताया कि रामदेव जी आये देख सपना चोदरी जी आई थी पर असली बात यह वह मुख्या मंत्रि के जरिवाल साब को भूल गए जो अर्याना सब्धित कि तुम्हें हसाने के लिए बुलाया के लिए के जरीवाल साब से मेरा पुराना रिष्टा है साब हम दोनों भी दूद पी रहे थे दोनों बैठे वे मैंने का सरा आपके दूद में मक्षी पड़ी है अब वह अर्याना के थे बोले पड़ी रहना दी कि तना पी लेगी कि अचा उस दूद में से उन्होंने मक्षी निकाली कुछ लोग मक्षी की तरह निकालके फेगती हैं कि विशेस बाते हो जाती हैं लेकिन साब जब राश्ट्रपती साब को चिंता होई कि कुछ फडोसी देस हमें परेशान कर रहे हैं तो उन्होंने चार लोगों को चुना कि चार लोग ऐसे आओ जो पूरे कोई भी दुश्मन देश अगर अटेक करें तो उसे निप्टा दें अच्छा तो चारों के लिस्ट बनाई गई बोले एक तो बाबाराम देव को बुला दो निप्टा जेंगे बुला भी बाबाराम देव कैसे निप्टा देंगे दुश्मन देश को बोले उन्होंने बड़े-बड़े उध्योग पति निप्टा दिए अग अगर अगर अगरनी ऋपते हैं किम डुका है ट मिनष्मांदी जयता है कि आप कि अड़े को बुला दो दुश्मन देश को बोले वी रहुल जीस्क्ति निप्ता सकतेे बोले जिसे में गहाने इनिप्टा दी कि वेग में यृर्ण राध भी आपको लगए की आपको आपकी तालिया चाहिए लॉन को चाहिए था तो छोथव JEFF भी फिर Expect अब चारव लोगों ने पाकिस्तान को या किसी भी देश को दुश्मन देशंक को कैसे निप्टा कि अऊ कि राम देव बोले यह दी अपनी पे आ गया तो हां कि सुनो बेंजी आपड़ी लिखी लग रही हो कि राम देव बोले यह दी अपनी पे आ गया तो पेट की तरह तुझे घुमा के मार डालूंगा राम देव जी का जलवा अभी एक दोस्त मेरे पर होते विए आया यार दादा जी गुजर गए में रहा क्या हुआ बढ़ा राम देव ने मरवा दिया तेरे दादा जी राम देव जी ने कैसे मरवा दिये वो ले यार टीवी के सामने योग सीकरें तो चुबहे चार बजे दादा मेरे भोले भाले बाबा बोला साज खैचो दादा जी ने खैच ली बाबा बोला और खैचो दादा जी ने यहां तक खैच ली इतनी देर में कुमार भाईया लाइट चली गे थोड़ी देर में भगवान ने मेरा दादा जी खैच लिया इतनी देर में लाइट आ गई बाबा राम देव उसमें से बोल रहे थे कि इस परकार से तमाम रोगों का निवारन किया जाता है यह अच्छा है यह बहुत अच्छा है कि राम देव बोले यह दी अपनी पे आग कि मैंने का हभूल के भी मुझसे उलजी ओना मैंने का हभूल के भी मुझसे उलजी ओना मैंने का हभूल के भी मुझसे उलजी ओना लंबी लंबी कवीता सुना कि मैंने का हभूल के भी मुझसे उलजी ओना मैंने का हभूल के भी मुझसे उलजी ओना लंबी लंबी कवीता स चुना के मार डालूगा और राहुल बोले पिछ थे सी देशों की कसम मुझे बाइया अपनी चला के मार डालूगा आफे पास मेरी कोई रही हमत रखना उसके नहीं की वहारी की घहराई में फिर इसे प्रक्रण किजिजी साथ disparity की गहराई में फिर से ना उतर ले ले मिलते ही फिर दो बारा वो हरकत न ये कर ले मिलते ही फिर दो बारा वो हरकत न ये कर ले सनसद में भी आने से वो वो कतराने लगे हैं कि मोधी को ढर है फिर कहीं वाहों में ना भर ले मेढिया ने सवाल गिया अच्छा की किस को परधान मंतरी कि इच्छा है तीन-चार लोग आ गए अपनी अपनी बात बताई सुनिए गाशाम कि अखिलेशी बोले इस दफ़ा साइकिल को ले आओ मायावती ये बोली अब के हाथी को लाओ राहुल जी मीटु मीटु कहके दोड़ के आए राहुल जी मीटु मीटु कहके दोड़ के आए दुल्हा ना बन सका कम पीयम तो बनाओ दुल्हा कभी ना बन सका पीयम तो बनाओ दुल्हा कभी ना बन सका पीयम तो बनाओ वाद चानल राम मंदिर के बारे में कुछ बाते करें इसी पर हो रही है अजकर ये नेता वादा करके दगाबाज हो गए साथ पहली पंती अच्छी लगिए तो तालिया चाता हुआ कि ये नेता वादा करके दगाबाज हो गए सत्ता के लोभी कैसे बेली हाज हो गए दुनिया के नयाए धीश को ना नयाए मिल सका मंदिर बनाने के लिए मोहताज हो गए अभी बताई साब बोदीजी ने गोश्णा करी थी अच्छे दिन आएंगे के इस बार मोदी जी कि याई सरकार देखो हाँ सबको उम्मीद थी कि अच्छे दिन आएंगे और केजरी जी सोच रहे मेरे धरनों के लिए कहीं आली शान एक चबूत्रा बनाई आडवानी सोच रहे पीए में तो बने नहीं, आडवानी सोच रहे, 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 लगता है शादी मेरी मोदी जी कराएंगे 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 लगता है अर्याना की बात करी बाइसाब ने अर्याना का बच्चा भी बहुत हाजिर जवाब रहता ह वह एक बच्ची का अरे उंचन ठाजेकर अभीटा रिजल्ट का क्या उप्रकॉ फिर कमना संदर अंदर मोधी उपिर हम इंऊ भी मस्ती 10 अलग होथी है हलाग ह성 व owns योई इक पाबा ढी मोऩ गर पर चलेगा हां उन्होंने का बाबाजी नए net फिर कि जड़ा इसका घ Age क्या है अन्होंने बच्चा डेखा बो नो हो इसके तो मात्य का थे थीज बता रहा है इतनी बात दूरे बड़ी होकर जांसी की रानी बनेगी बोला बाबा यह सौरह है यह ऑर जो रहा education तो महाराना पड़ता बन जागा वहीं से साब मैंने एक हाथ से विंग लिता आजकल के बाबा पहले के जो रिशी मुनी थे बाबाओं से जिन से संस्क्रीटी चलती है उनके चरणों में प्रणाम करता हूं लेकिन आजकल के कुछ बाबाओं ने कुरितियों से इस देश को कही ना कई नीचे पोचाया है मैं बाबाओं के लिए व्यंग पढ़ता हूं साब भरष्ट बाबा जो करप्ट बाबा है एक मित्र ने पूछा यार क्या करूं आजकल काम में बहुत मंदा है मैं बोला बाबा बंजा कम लागत में सबसे अच्छा धंदा है वो बोला यार लेकिन मैं तो शादी शुदा हूं यह बड़ी कठनाई है मैं बोला तू एक से घबरा गिया एक आदेबाबा की तो कई-कई लुगाई है एक लंबा सा तिलक लगा कर दाड़ी बढ़ा ले फिर चाहे किसी को भी मूरख बना ले एक लंबा सा तिलक लगा कर तु कोई सा एक भगवान पकड़ ले, उसकी सारी कथाय मुझावानी रट ले, उसकी सारी कथाय मुझावानी रट ले, दो-तिन संश्क्रित के स्लोक, और चार-पांच आरती आद कर लियो, धोलक मजीरे वाले की जुरुत पड़े तो मेरे को धर लियो, वैसे भी तो पबलिक को केवल आख मुंद कर गरदन हिलानी है, वैसे भी पबलिक को तो आख मुंद कर केवल गरदन हिलानी है, उन्हें नहीं पता कौन मुर्चित पड़ा और बूटी कि स्कोलानी है, उन्हें नहीं पता कौन मुर्चित पड़ा है, और बूटी कि स्कोलानी है, उन्हें नहीं प बहुत बढ़िया